ये शुकी सभी को इसा मसी ने हम सब को पवित बाइबल के द्वारा है दिस टांटों में हमें बताया है, समझाया है कि पाप और प्राश्यत के द्वारा कैसे हम शमा पा सकते हैं किसी पिता के दो पुत्र थे छोटे पुत्र ने पिता से कहा पिता आपकी संपती में जो मेरा भाग है आप मुझे देदीजे और वो भाग लेके अपना दूसरे देश चला गया वहां पर उसने वो सारा पैसा वो विलास में उड़ा दिये और उसके पास कुछ पैसा नहीं बचा तो उसने एक जगा नौकरी करी नौकरी में उसको सुखर चलाने परते थे और सुखरों जो खाते थे वही सुखर वही उस लड़के को खाना परता थे कुछ दिनों के बाद सड़के को विचार आया कि मेरे पिता के घर में तो इतने मजदूर हैं जो पेट भर रोटी खाते हैं उसी शन वो अपने पिता के पास आया और अपने पिता से कहा पिता जी मैंने आपके वृत और स्वर्थ के वृत पाप किया लिए और मैं ये परश्यताब करता हूँ कि अब मैं आपके पास आपके नौकरों के समान रहूँगा परंतू पिता ने उसे गले लगा लिया और कहा नहीं तू मेरा बेटा हो गया था और आज मिल गया है इसलिए उन्होंने अपने नौकर से कहा जाओ मोटा बचवा काटो और जश्न मनाओ मेरा बेटा हो गया था और आज मुझे मिल गया है तो प्रिये भाई बैनों, इश्वर यही हमें समझाते हैं कि हम पाप में गिर के हो जाते हैं, पर अगर हम प्राश्चित करेंगे, तो हमारा इश्वर जरूर हमें शमा करेगा और जरूर हमें कले लगाएगा, आमें